आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर और आज आपके लिए खुशकबरी है आज हमारे स्टूडियो में आया है सिये राहूल बजाद जी जी एस्टी एक्सपर्ट है और आज हम सर आप से कुछ सवाल पूछेंगे जो अभी ह हमारा नया सर्कुलर आया है सर्कुलर नंबर 178 इसे लेकर लोगों में कंश्यूजन है किलियर्टी नहीं है पूरी तरह से तो हम अपने सब्सक्राइबर के भ्याप पर आप से सवाल पूछेंगे और आपको उनका जवाब देना होगा तो सर पहला तो सवाल यही है कि इतने सारे सर्कुलर आ रहे हैं इन्हें डेली डेली पढ़ना और इन्हें समझना अपने आप में डिफिकल्ट वर्क है अब यह जो सर्कुलर आया इसमें लिखा हुआ है कि अगर कोई employee हमें छोड़ कर जाता है ठीक है ना और उसकी जो salary है कई बार क्या होता है notice period होता है बड़ी है तो हम कई बार उसे जब्त कर लेते हैं या कई बार ऐसा होता है कि आप किसी दूसरी company में जाते हो ठीक है और वो कहते है कि आप पहले से release होकर आ जाओ तो उसके बदले में कई बार वो सामने वाली company हमारे को पैसा दे देती है उस case में क्या होगा या कई बार इसमें यह कि लेट सपोज आपने क्या करा मेरे से एक अपील फाइल करवानी थी एक करोड का मेंटर था आपने का कपिल सर एक अपील फाइल कर दो तो मैंने का सर मैं इसके लूँगा पाच लाग फ्लस में जी एस्टी मैं इसकी आपको quotation दे दी invoice भेज दिया आपको लेकिन आपने ठी करेंट हो गया कुछ भी हो गया तो दो लाग रुपे जो आपने मुझे दिये अब वो कॉंट्रेक्ट तो इनकंप्लीट हो गया अब आप कह रहे हो कि भाई साब मैं आपको रिमेनिंग पेमेंट नहीं दूंगा तो इस वाले केस में जी एस्टी लगेगा या नहीं उससे पहले मैं जरा एक सर्कूलर का एक बेसिक आपको सबसे पहले शुरुवात करना चाहता हूं कि सर्कूलर यह जो आया है वैसे तो एक्ट्रस्टी की बहुत पहले से ही इसकी डिमांड थी लेकिन 3rd of August 2022 को गो जीस्टी काउंसिल ने इस सर्कूलर को इंट्रिद्यूस कर नहीं होई थी जो इसके उपर इन्होंने बड़े ही एक अच्छे तरीके से यह बताया कि इसके उपर जीस्टी के आप्लेकिबिल्टी आएगी या नहीं आएगी राइट जो इनके सर्कूलर की वह सब्जेक्ट लाइन है वो यह कि अगर आप कोई भी किसी से होने के बाद कोई liquidity damages कुछ compensation या कुछ penalty जो भी amount आप forfeit कर लेते हो उसके ओपर जीस्ट के applicability है या नहीं है बिल्कुल सब्जेक्ट लाइन इसकी यह है अब as we know कि schedule 2 में पैरा 5 एक entry को mention करता है जो entry हमें बताती है अगर आप ऐसा कोई भी काम करते हो यह supply of service था बट कहीं भी यह clarity नहीं थी कि यह transaction या यह activity supply GST में है भी यह नहीं है उस supply की clarity को लाने के लिए circular जो है जो circular है इसको release करा गया तो अब आप यह समझ लीजे जो schedule 2 है तो schedule 2 सर हम अपने course में भी बताते हैं रहते है schedule 2 को अपने course में तो उसमें हम यह बताते हैं कि schedule 2 यह बताएगा कि क्या चीज गुट से क्या चीज सर्विस है लेकिन schedule 2 यह कभी नहीं बताएगा कि इस पर GST आएगा या नहीं आएगा यह supply है या नहीं है अगर आपने अभी तक हमारा course नहीं लिया है ना तो अभ अगर आप course purchase करना चाहते हैं तो आप हमारी team से बात करके discount avail कर सकते हैं अगर किसी की Google Drive pen drive expire हो गई है तो आप उसे renew करा सकते हैं उसके उपर भी discount है तो यह सारी चीज हम अपनी Google Drive pen drive में समझाते हैं हासर उसमें यह चीज के लिए थी कि भई यह बताता है कि यह service है लेकिन य तो काफी सारे cases by cases हम इसमें circular में discuss करने जा रहे हैं उससे पहले हम यह समझते हैं with examples के लिए जो हमारे three limbs हैं इसमें to refrain from act और to tolerate an act or to do an act उसका meaning के actual में वो किस purpose के लिए use किया जाता है तो first is the limb is the to refrain from act, refrain को हिंदी में हम बोलते हैं किसी रोकना, that is the कि अगर आप कोई Mr. A Mr. B क के साथ कोई भी अगर contract करता है किसी काम को ना करने के लिए तो वो इस activity या इस part में वो cover होगा उसका contract supply of service के लिए for example जनली जैसे contracts होते हैं किसी भी काम को ना करने के लिए जैसे मैं एक example देता हूं let's suppose हमारा के जे क्लासिस का institute है ठीक है बराबर में एक institute हो रहे हैं अब वो एक इस इस ने मुझे बोला एक क्लासिस तुमारी वज़े से ना हमारी सारी ना मार्किट खराब हो रखी है तुम ऐसा करो तुम ना दुबाई चले जाओ और अपना institute बंद कर दो तो मैंने का जी मैं दुबाई चलाओंगा अपना institute बंद कर देता हूं इसके बदले में मु को खतम करने के लिए कुछ भी पैसा देना के तोर पे वह इस हमारी लिम्स में कवर होता है अब नेक्स्ट जो है हमारा टू टोलरेट का मतलब हो गया कुछ भी चीज को किसी भी पैसा लेना उस काम को ब्रदाश करने के लिए या सहने के लिए बिसकी एक सिंपल सी एक्जाम करते हैं तो ब्रदार को कहीं न कहीं लोस हो रहा है किसी चीज को वह टोलेट कर रहा है उसके बतले में वह उनसे वह मंतली या इरली जब कौटरली कुछ ना कुछ एक्टिविटी ऐस सप्लाइब सर्विस इस लिम्स में हमारी कवर होती है ठीक है एंड ठांड लिम्स जो है समझने लगे हम तो यह दिफिरेंशWow कर रहा है काफी एक थिन लाइन डिफ्रेंशेशन दे पा रहा है यह इस कॉंट्रेक्ट को अब हम जब हम सर्विस टेक्स पढ़ते थे दें सर्विस की हम क्या रीड करते थे कोई भी एक परसंस के द्वारा दूसरे परसंस के लिए परफॉर्म करी गई है इसमें एक तो कंसीडरेशन के सास है जो आपकी विलिंगनेस है किसी की दोनों पार्टी की डिजायर से किसी भी कॉंट्रेक्ट को करने करने के लिए वह होनी चाहिए को परफॉर्म करने के लिए क्योंकि हम जब भी किसी परसंस के साथ कोई करते हैं तो कंट्रेक्ट को परफॉर्म करने की हमारी इंटेंशन होती है सर ना कि कभी कुस कॉंट्रेक्ट को ब्रीच करने राइट राइट इस इंटेंशन को देखते की recovery है ना कि वो इसके contract वो दूसरा कोई contract नहीं है हम उसको यह नि कह सकते वह toll rate and act के लिए जो जर्री जो notice आ रहे तो इसलिए आ रहे थे कि इसको toll rate and act के लिए cover करेंगे और यह supply of services मानगे लेकिन लेकिन ताहुल जी इसे account में पाच लाग रुपे दिये अब आपने मेरे account में पाच लाग रुपे दे दिये काइदे से मुझे उस पर GST देना है मैं आपको service provide करता हूँ GST देना है लेकिन मैंने क्या करा कि या इस पर पाच लाग जी नहीं देते तो मैंने यह क्या करा एक agreement बना दिया राहुल जी से कि राहुल जी और जो मेरा agreement हुआ तो वह बीस लाग की service का हुआ था किसी appeal को file करने का और वह वह क्या कि राहुल जी ने पाच लाग मुझे advance दिये और पंद्रा लग काम होने के बाद देंगे लेकिन उन्होंने पंद्रा लाग रूपे मुझे काम होने के बाद नहीं दिये तो यह क्या कर लिक यह मैंने फॉर्फिट कर लिए तो यह वाली जो एमाउंट है पाच लाक इस पर जीस्ट ना लगे ना लगे क्योंकि सर्कूलर तो यह ही कहता है तो इस तरीके से तो यह टेक्स प्लैनिंग का टेक्स इवीजन का त्यार नहीं बन जाएगा आप इसको कह सकते हो इस तरह यह ट सब्सक्राइब करोड़ यह 2000 क्रोड़ पर इसके जिनके कॉंट्रेक्ट से जरली उनके लिए निकाला गया इसका अगर दूसरे नजरिये से अगर हम देखे तो यह चोटे के लिए या पार्टिस के लिए एक अवेजन का भी एक पार्ट बन सकता है कि आप अपने किसी को भी कि एक अमाउंट ट्रांसफर कर दो और कॉंट्रेक्ट को ब्रीच कर दो और अमाउंट को फॉर्फेट कर दो विदाउट ऐनी गिविंग कोई भी जीस्टी हमें उस पर नहीं देना पार तो यह टेक्स प्लैनिंग टेक्स इवीजन का अतियार बन सकता है लेकिन आपको करना है लेकिन इसकी इंटरप्शेटर जीं के यह टू शिकूल्लने बढ़ें तो इसमें न काफी सारी एक स्रेंट्स इंपोर्ड्स इसकाल जिन के इननोटिस निगाल रहे था वह एक्समेंपल्स और इन नोटिस के बारे में एश्प्लेइन कर रा कि इन préf one two one डिसकस करते इंटेंशन उसको प्रफॉर्म करने की है ब्रीच करने की नहीं है बट सेकंड पार्टी अगवर आपके कॉंट्रेक्ट को ब्रीच करती है तो उसका लिक्विडिटी डेमिजिस को आप फॉर्फिट करो और उसके ओपर जी कोई बी अपलिकेमिटी नहीं बेडाने के लिए ना कि उसको डिसओनर के लिए हमें चैक को किसी भी पाट यह कोई वी बाठी नहीं करेंगे राइट नहीं करेंगे एंड थर्ड वन जो हमारे पास सिनेरियो इसमें केसिस केसार है लेट पेमेंट ओन सरचार्ज और फीस यह जर्रली एक इंपोर्टन है अब क्या कुछ हम फॉर एक्जांपल हम वाटर बिल्स दे रहे हैं एलेक्टर सिटी बिल्स दे रहे हैं या फिर कोई भी अगर हम बिल दे करेंगे क्यों उनका कहना है क्योंकि यह एक अडिशनल फैसिलीटी आपको प्रवाइड करी गई है कि आप ड्यू डेट के बाद आप पेमेंट कर सकते हो इवन आपकी इंटेंशन पे करने की है यहां भी बट उसके साथ एक फैसिलीटी को अडिशन कर दिया उन्होंने कि आ बताता है कि अगर को इंट्रेस्ट या लेट फीस जब आप रिसीव करोगे तब उसका टाइम ऑफ सप्लाई होगा यह सब अपने कोर्स में बताते हैं दुबारा आपको बतारो वह डिसकाउंट चल रहा है तो आप वीडियो देखने के बाद हमारी टीम से बात करें और हमा लगेगा बल्कुल ठीक अब नेक्स्ट जो एक इंपोटन ओर एक्जांपल दी फॉर एक्जांपल आप मूवी टिकट्स करवा रहे हो त्रें टिकट्स करवा रहे हो तो इसमें भी आपके पास क्या होता है एक फैसलेटी होती चैंसलेशन करवा ने की विदिन कुछ दिन प पर रेट अप्लिकेबल होगा वो जो में सप्लाई का जीएश्टी रेट है वही एजटी आपका एक्च्छ सप्लाई का रहेगा अब सर जो आपने कोशन पूछा था कि कोई इंपलोई अगर नोटिस पीरिट बिफॉर नोटिस पीरिट से पहले अगर वो इंपलोई चला ज कोंट्रेक्ट होता है तो विद इंपलोई कोई बिफॉर करता है तो वो सिरफ अपने लोस की एक रिकावरी कर रहा है वो कोई ऐसे सप्लाई नहीं है क्योंकि उसमें दोनों पार्टी की इच्छा ये डिजायर्स इन्वोल्व नहीं है तो इसके उपर हम जीएस्टी को एप इसके उपर नहीं आई है लेकिन सर मेरा कॉशन काया है न मेरी मेरा कॉशन इसमें कोर एड़न करके है कि लेट सब्सक्राइब हमारी एक एंपलोई है वैशाली किसी दूसरी कंपनी में है तीक न महां पर वो नोटी सर्ट में काम कर रही है और वह कर दो महीने बाद आपके पास आऊंगी और अगर में दो महिने पहले आती हो तो मेरी कंपणी में से दो लाग रुपे लेगी। मैंने उसने मेरे पास इंटर्व्यू दिया है और इंटर्व्यू में स्लेक्ट हो गई। तो मैंने क्या करा मैंने का वैशाली मुझे ना immediate joining चाहिए उसने का नहीं सर में आई नहीं सकती मेरा 2 महीने का notice period है यह है ज़ए तो मैंने का ठीक है मैं आपकी company से बात कर ले तो अगर वो पैसे में दूँना company को तो उसके लिए यह आप करें होना कि मैं किसी डूसरी company के साथ यह contract कर लेता हूं कि रिचाली मुझे before notice period से पहले अपनी company में चाहिए उसके लिए मैं आपको दो लाखर पर पे कर रहा हूँ that is a separate contract जिसमें आप दोनों parties की desires और willingness भी involved है और second element आपका consideration भी involved है that is a different contract जिसके उपर GST आएगा as per this circular तो नहीं फिर इस वाले में तो ऐसा होगा फिर क्या करूंगा मैं वैशाली को दे दूँगा और वैशाली उस company को दे देगी वैशाली अगर उस company को दे देती है तो उस case में नहीं आएगा बट अगर आप दोनों parties आपस में contract कर लेते हो तो तो यह कुछ बेसिक्स जो जर्म यह हमारे cases थे इसमें एक और case था हमारे पास cancellation charges अगर कोई भी movie tickets party tickets या कोई भी cancel होता है तो उसके ओपर GST की applicability आ जाती है अगर हम सर क्रक्स की बात करते हैं तो जहां तक हम यह circular को समझे हैं इसमें वही same as thin line differentiation लग रही है कई same criteria में कहीं GST की applicability आ रही है और कहीं GST की applicability नहीं आ रही है कि हम same criteria को लेके चले और जहां तक हम समझ पा रहे हैं इसमें एक तो government जब आप contract कर रहे हो किसी दूसरी party से उसकी intention देख रही है कि वह intention आपकी perform करने की या breach करने की है तो उसके ओपर GST की applicability आ गी प्लस अग 78 फिर भी अगर अभी तक नहीं समझ आया है तो next month अगस्त महीने में नहीं September महीने में हम क्या करेंगे सर इस वाले circular को अपनी magazine में पूरा detail में analyze करके दे देंगे तो अगर किसी ने अभी तक हमारी magazine subscribe नहीं करी है तो हमारी magazine को subscribe करा लो अगस्त महीने की magazine सब को मिल गई होगी फिजिकल कोपी भी आपको मिल जाएगी तो आपको कैसी लगी हमारी magazine हमें comment box में लिखकर बताना और अगर आपको हमारी magazine की sample कोपी चाहिए इस नंबर पर WhatsApp करके मांग सकते हैं आपको अगर हमारी flyer service चाहिए इस नंबर पर WhatsApp कर सकते हैं और जो हमारा discount चल रहा है अगर वो available करना चाहते हैं तो इसी नंबर पर कर सकते हैं और एक important information आपके लिए यह है कि 14 अगस्ट संडे को अगर आप कई घूमने नहीं जा रहे हैं तो हमारा webinar seminar join कर लिजिए किस पर GST 9 पर और जो 3B की जो returns में changes हुए उन पर इससे आपकी knowledge बढ़ेगी आपको 9 file करने में आसानी रहेगी इसके लिए आप registration करा लेना क्योंकि इसकी जो सीट होती है limited होती है इसमें और कुछ addon करना चाहते हैं कि circular में यहां वीडियो को close कर सकते हैं अब प्लीज अगर आपको कुछ और भी extra addon करना तो इनकी magazines और इनकी वीडियो और फ्लाइस जरूर देखें आपको वहा का दिल से धन्यवाद थैंक यू थैंक यू का पिज़ा